नमस्कार, आप देख रहे हैं द भारत खबर। Delhi में कोरोना के बढ़ते कहर के चलते WeekendCurfew लगा दिया गया है। Delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने उपराज्यपाल से मुलाकात के बाद इसकी घोषणा की। WeekendCurfew लगने के बाद Delhi में क्या खुला रहेगा और क्या-क्या बंद रहेगा, आइए जानते हैं। Delhi में WeekendCurfew कब कब लगेगा? सीएम केजरीवाल के मुताबिक वीकेंड यानी शनिवार और रविवार को Delhi में कर्फ्यू रहेगा। फिलहाल 30 अप्रैल तक ये प्रावधान किया गया है। WeekendCurfew के दौरान क्या-क्या बंद रहेगा? मॉल, जिम, स्पा और ऑडिटोरियम बंद कर दिए गए हैं। साप्ताहिक बाजार हर इलाके में एक ही लगेगा। साप्ताहिक बाजार में ज्यादा भीड़ ना हो, इसके लिए खास इंतजाम किए जा रहे हैं। सिनेमा हॉल, रेस्तरां खुले रहेंगे, लेकिन पाबंदियों के साथ। सिनेमा हॉल्स को 30% कैपेसिटी के साथ ऑपरेट करने की छूट दी गई है। रेस्टोरेंट में बैठकर खाना नहीं खा सकेंगे, होम डिलीवरी हो सकेगी। WeekendCurfew के दौरान कुछ काम है तो कैसे जा पाएंगे? जरूरी कामों के लिए बाहर निकलने की इजाजत होगी, इसके लिए कर्फ्यू पास जारी किए जाएंगे। वीकेंड पर घर में शादी है तो कैसे होगा? शादी, अंतिम संस्कार जैसे कामों के लिए भी कर्फ्यू पास दिया जाएगा। हाँ, इन सभी में लोगों को जो तय लिमिट है वो जारी रहेगी। Delhi में पिछले 24 घंटे में 17,000 से ज्यादा कोरोना के मरीज पाए गए हैं और 104 मरीजों की मौत हो गई है। अकेले अप्रैल की बात करें तो अप्रैल महीने में 1,04,000 से ज्यादा कोरोना संक्रमित मिले हैं और 500 से ज्यादा लोगों ने अपनी जान गंवा दी है।